हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त श्रवण गोस्वामी और मैं इसके साथ आया हूँ जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
नए टॉपिक वीडियो में।
एन सी बुक है, आप देख सकते हैं। एन सी बुक से मैं आप लोगों की तैयारी लगातार करवाऊंगा। देखिए सारणी दस पॉइंट एक अपने बुक में खोल लीजिए। किसी अवतल दर्पण द्वारा बिंब की विभिन्न स्थितियों के बने प्रतिबिंब। मैं एक ट्रिक भी बताऊंगा आप लोगों को, यह आपका एकदम क्लियर हो जाएगा। जैसे बिंब की स्थिति, यदि आपकी जो अनंत पर हो, जो वस्तु है वो अनंत पर हो, आपकी जो अवतल दर्पण की छह स्थितियाँ होती हैं, मैं आप लोगों को अगले वीडियो में बताने वाला हूँ अवतल दर्पण की छह स्थितियाँ, बट आप लोगों को इसमें बताऊंगा। जैसे आपका फोकस यानी कि मुख्य अक्ष के समांतर हो तो कहाँ पे जाएगा फोकस, ऐसे में आपको तीन इसके भी आपके होते हैं, तीन रूल होते हैं। तो चलिए पहले मैं आप लोगों को ये बता देता हूँ। जैसे बिंब की स्थिति यदि अनंत पर हो, यानी कि जो आपका वस्तु है वो अनंत पर हो, तो प्रतिबिंब की स्थिति फोकस पर रहेगी। यानी कि यदि आपका वस्तु अनंत पर हो तो आपकी प्रतिबिंब जो है वो फोकस पर बनेगी। यदि आपका वस्तु अनंत पर हो तो प्रतिबिंब फोकस पर बनेगी, अत्यधिक छोटा बनेगा, बहुत ही छोटा बनेगा। अब बहुत ही छोटा बनेगा ये आपको पता चल गया, बस वास्तविक एवं उल्टा बनेगा। देखिए इसमें उल्टा थोड़ा गलत लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। अब हम मैं बुक से पढ़ा रहा हूँ तो वास्तविक एवं उल्टा बनेगा। फिर देखिए सी के परे, फिर आपका दूसरा क्या है, सी के परे, यानी कि परे का अर्थ है पीछे, सी के पीछे। यदि आपका वस्तु सी के पीछे रखा हो, बिंब, बिंब का अर्थ है, आपको ध्यान में रखना है, बिंब का अर्थ है वस्तु। तो फ्रेंड्स बिंब का अर्थ क्या है, वस्तु। अब आपका जब वस्तु सी के पीछे रखा हो, अब सी के पीछे आपको जब वस्तु वो रखा हो तो आपको क्या करना है कि सी के पीछे रखा हो तो आपका प्रतिबिंब सी तथा एफ के बीच में बनेगा। कहाँ बनेगा, सी तथा एफ के बीच में बनेगा। अब फ्रेंड्स सी तथा एफ के बीच में बनेगा और छोटा बनेगा, ये सबसे छोटा बनेगा, फिर ये छोटा बनेगा, आप देख सकते हैं छोटा बनेगा, फिर वास्तविक एवं उल्टा बनेगा। आपका सभी में वास्तविक एवं उल्टा है, केवल लास्ट में आभासी तथा सीधा है। ये आपको याद रखना एक छोटा सा ट्रिक है। अब देखिए नंबर तीन आपका है स्थिति सी तथा एफ के बीच में हो। देखिए यफ तथा सी तथा सी तथा एफ कुछ भी कह सकते हैं, तो सी तथा एफ के बीच में है, सी तथा एफ के बीच में है तो आपका सी के पीछे सी के पीछे बनेगा। ये पहला ट्रिक है। देखिए सी सी के पीछे हो वस्तु तो आपका सी तथा एफ के बीच में बनेगा। अब सी तथा एफ के बीच में हो तो सी के पीछे बनेगा। छोटा सा ट्रिक है, अभी बहुत अच्छी ट्रिक बताऊंगा। और थोड़ा बड़ा बनेगा, विवर्धित बड़ा, आपका बड़ा ये बनेगा प्रतिबिंब। फिर देखिए जब और देखिए वास्तविक एवं उल्टा बनेगा, वास्तविक एवं उल्टा बनेगा। फिर एक है जब यफ पर हो, अनंत पर था तब यफ पर बनता था, तो यफ पर है तो अनंत पर बनेगा। समझ गए होंगे, क्योंकि जब वस्तु आपका अनंत पर था तो आपकी जो प्रतिबिंब है यफ पर बनती थी। अब जब वस्तु यफ पर है तो प्रतिबिंब अनंत पर बनेगा। छोटा सा ट्रिक है। देखिए अत्यधिक वर्धित यानी कि बहुत बड़ा बनेगा। अब अनंत है तो यार बहुत ही बड़ा बनेगा, अनंत है तब अनंत ही रहेगा। वास्तविक तथा उल्टा बनेगा, वास्तविक तथा उल्टा बनेगा। देख लीजिए वास्तविक तथा उल्टा।
फिर अब फ्रेंड्स आपका लास्ट है किरण आरेख की पी तथा एफ के बीच में हो, पी तथा एफ के बीच में हो तब क्या होगा। अब फ्रेंड्स पी तथा एफ के बीच में है तो दर्पण के पीछे बनेगा। मैं आप लोगों को ये स्थिति पढ़ा दूंगा, बहुत ही हार्ड नहीं है बट आपके एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। पी तथा एफ के बीच में हो तो आपका प्रतिबिंब जो है वो दर्पण के पीछे बनेगा, लेकिन बड़ा बनेगा, विवर्धित बड़ा, ये भी आपका बड़ा बनेगा बट इससे छोटा। फिर आभासी तथा सीधा बनेगा। आप इसे देख सकते हैं, लास्ट आपका केवल थोड़ा बदला हुआ है, आभासी तथा सीधा है। अब फ्रेंड्स इसका क्या ट्रिक है, तो चलिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ ट्रिक। ट्रिक इसका क्या है, एक अच्छा ट्रिक है, आपको ये पूरा याद रहेगा। तो फ्रेंड्स ये है आपका एक कौन सा दर्पण, तो अभी हम नहीं कह सकते कौन सा दर्पण है। अगर मैं अंदर से पॉलिश कर दूं तो हमारा उत्तल दर्पण हो जाएगा, अगर बाहर से पॉलिश कर दूं तो अवतल दर्पण। तो मैं बाहर से ही पॉलिश करूंगा क्योंकि फ्रेंड्स मैं मुझे आप लोगों को या मुझे अवतल दर्पण का ही काम है। तो चलिए मैं बाहर से पॉलिश कर देता हूँ। तो मैं बाहर से पॉलिश कर देता हूँ, ये पॉलिश कर रहा हूँ। ऐसे आप लोगों को पॉलिश करना है, पॉलिश नहीं लाना है, ऐसे कर देना है। अब ये मेरा हो गया उत्तल दर्पण। अब फ्रेंड्स मैं एक मुख्य अक्ष बना लेता हूँ, आप स्केल का यूज कर सकते हैं बट ये, ये आपका मुख्य अक्ष है। अब मुख्य अक्ष यहाँ मेरा पोल हो गया, क्या हो गया, पोल। इसे मैं थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ क्योंकि समझाने के लिए बहुत ही थोड़ा बड़ा होना चाहिए समझाने के लिए। ये अब आपको मैं दिखा देता हूँ, ये अनंत है, ये आपका सी है एंड ये आपका एफ है। ये आपकी यहीं के अंदर सभी स्थितियां रहती हैं। अब फ्रेंड्स एक बात बता दूं कि आपका वस्तु जब अनंत पर रहेगा, ये मेरी पहली स्थिति है या आपकी पहली स्थिति है, ये जब अनंत पर रहेगा तो यफ पर बनेगा। कहाँ बनेगा, यफ पर। देखिए इधर से इधर आ गया, यानी कि ये इधर है तो अब इसी के बीच में रहेगा, इसी के बीच में रहेगा। अब इधर ही आपका प्रतिबिंब बनते चले जाएगा, इधर वस्तु आपका रखता हुआ चला जाएगा। अब जैसे फ्रेंड्स मैं देख लेता हूँ, देखिए जैसे आपका अनंत पर है तो यफ कहाँ बना, यफ पर। अनंत पर है तो आपका यहाँ प्रतिबिंब बना। अब यहाँ जब आपकी दूसरी स्थिति रहेगी, ये इधर ये घुसक गया, अब देखिए ये किधर खसकेगा, तो यफ पर है, अब हमारा कहाँ बनेगा, सी तथा एफ के बीच में यहाँ बनेगा, क्योंकि देखिए ये इधर की ओर आया एंड ये इधर की ओर, यानी कि ये इधर की ओर एंड ये इधर की ओर। अब देखिए सी पर है तो सी पर ही बनेगा क्योंकि इसके बाद सी है। देखिए बहुत ईजी है यार, ये आपका तीसरा स्थिति। अब हमारा सी तथा एफ के बीच में हो, यहाँ हो तो सी तक तो मेरा प्रतिबिंब हो गया। अब हमारा कहाँ बनेगा, सी के परे, यहाँ सी के पीछे, तो ये मेरी चौथी स्थिति हो गई। अब ये एफ पर है तो अनंत पर बनेगा क्योंकि देखिए यहाँ हमारा हो गया, अब यहाँ आपका बनेगा अनंत पर फ्रेंड्स, तो ये हमारी हो गई पांचवी स्थिति। अब यहाँ जब आपकी छठवीं स्थिति आएगी तो आपका कहाँ बनेगा, दर्पण के पीछे। तो फ्रेंड्स ये था आपका छोटा सा ट्रिक।
तो फ्रेंड्स आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा कि इस, इसे कैसे याद करें। बहुत ही आसान था, आप लोग जान गए होंगे। अब मैं बता देता हूँ कि आपका जो वो अब ये ऐसे जहाँ अनंत पर रख जाए तो आप इसके समांतर जाएंगे तो कहाँ से जाएगा, तो ये मैं पहले आप लोगों को N C E R T book से बता दूंगा। तो फ्रेंड्स चलिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ। ये फ्रेंड्स आपका पहला क्या है, ये है कि दर्पण के, ये देखिए पहला, दर्पण के मुख्य अक्ष के समांतर प्रकाश किरण परावर्तन के पश्चात, जब उसे दर्पण से टकराएंगे यानी कि परावर्तन के पश्चात अवतल दर्पण के मुख्य फोकस से गुजरेंगी। देखिए फ्रेंड्स क्या कह रहा है कि अक्ष के समांतर, यानी कि जो आपका ये प्रतिबिंब बना हुआ ये मुख्य अक्ष के समांतर ये फोकस से गई, यही बात बता रहा है बार बार। देखिए क्या कह रहा है, दर्पण के मुख्य अक्ष के समांतर किरण परावर्तन के पश्चात अवतल दर्पण के मुख्य फोकस से गुजरेगी अथवा उत्तल दर्पण के मुख्य फोकस से अपसरित होती प्रतीत होगी। और जो अवतल दर्पण है उसमें तो गुजरेंगी और जो उत्तल दर्पण है उसमें प्रतीत होंगी। यह देखिए, यह चित्र दस पॉइंट वन, सॉरी फ्रेंड्स, दस, टेन पॉइंट थ्री ये एवं बी में दर्शाया गया है। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स ये आपका क्या है, देखिए एक अवतल दर्पण है क्योंकि ये बाहर से पॉलिश किया हुआ है, ये आप देख सकते हैं ऐसे ऐसे पॉलिश है। एंड ये आपका मुख्य अक्ष है, ये आपका सेंटर है एंड ये आपका यफ है। अब ये इसके समांतर आई, देखिए इसके समांतर आई एंड फिर ये आपकी चली गई, यफ से चली गई। फिर ऐसे उत्तल दर्पण में देख लीजिए, ये इसके समांतर आई एंड यफ पर चली गई और ये प्रतीत होते हैं, देखिए डॉट लाइन से ये आपकी वास्तविक। तो फ्रेंड्स ये थी आपकी पहली स्थिति। अभी इसे आप लोगों को याद करना है क्योंकि जो आपके उत्तल दर्पण या अवतल दर्पण के छह स्थिति हैं उत्तल दर्पण के, उसमें भी यह काम आएगा एंड उत्तल दर्पण के दो स्थितियों में भी यह बहुत काम आने वाला है। अब आपकी दूसरी शर्त क्या है कि और ये आपके लेंस में भी काम आएगा। अवतल दर्पण के मुख्य फोकस से गुजरने वाली किरण, यानी कि जो अवतल दर्पण के देखिए मुख्य फोकस से गुजरने वाली किरण, गुजरने वाली किरण अथवा उत्तल दर्पण के मुख्य फोकस से गुजरने वाली किरण निर्देश, निर्देशित किरण परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर निकल जाएंगे। जैसे मुख्य अक्ष के समांतर था तो फोकस से गया, अभी फोकस से जाएगा तो मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएंगे। देखिए फिर से, अवतल दर्पण के मुख्य फोकस से गुजरने वाली किरण अथवा उत्तल दर्पण के मुख्य फोकस से गुजरने वाली किरण निर्देशित की किरण परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर निकल जाएंगे। चित्र दस टेन पॉइंट फोर में दर्शाया गया, मैं अगले में अभी बता देता हूँ। फिर तीसरा देखिए, अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या से गुजरने वाली किरण। तो फ्रेंड्स देखिए, दर्पण के वक्रता केंद्र और निर्देशित किरण परावर्तन के पश्चात उसी पथ में अनुदिश वापस लौट जाएंगी, परावर्तित हो जाएंगी। इसे चित्र 10.5 ये तथा 10.5 बी में दर्शाया गया है। प्रकाश की किरणें उसी पथ से इसलिए वापस आती हैं क्योंकि अपसरित किरणें दर्पण के परावर्तक पृष्ठ पर अभिलंब के अनुदिश पड़ती हैं।
तो फ्रेंड्स ये थी आपकी तीन स्थिति, मतलब कि शर्त। अब मैं आप लोगों को ये दिखा देता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, जैसे मैंने बताया था कि ये देखिए फोकस से आई इसके समांतर हो गई, फोकस से आई इससे मुख अक्ष के समांतर हो गई। ये देखिए मुख अक्ष के समांतर आई, फोकस से गुजर गई, ये सेंटर से आया, सेंटर से गया। और देख लीजिए फ्रेंड्स, ये वक्रता केंद्र से आया, वक्रता केंद्र से गया, वक्रता केंद्र से आया, वक्रता केंद्र। देखिए ये आने का निशान है, ये जाने का निशान है, इसमें उसी मार्ग से लौट जाती है। ये आपका अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण है, सॉरी फ्रेंड्स, उत्तल दर्पण में आती हुई प्रतीत होती है, आई आई एन चली गई। तो फ्रेंड्स और देख लीजिए, ये तो आपका दूसरा है। तो चलिए फ्रेंड्स, ये आप लोग समझ में आ गया होगा। मैं आप लोगों को अगले वीडियो में अवतल तथा उत्तल दर्पण की छह स्थिति अवतल दर्पण तथा दो स्थिति उत्तल दर्पण का बताऊंगा। तो फ्रेंड्स यहीं पर ये वीडियो समाप्त होता है और मैंने बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स आपको बताया, आप उसे फॉलो करें क्योंकि ये आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जा सकता है एक या दो स्थितियाँ। तो फ्रेंड्स यहीं पर ये वीडियो मेरा समाप्त होता है। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो श्रवण लेक्चरर के चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching my video.